साथियों, हमारे देश में बहुत बड़ी संख्या में बंजारा समुदाय, घुमंतु, अर्ध घुमंतु समुदाय है, लेकिन कांग्रेस ने कभी इस समुदाय की भी सुध नहीं ली। केंद्र में हमारी सरकार बनने के बाद ही इस समुदाय के लिए विशेष कल्याण बोर्ड का गठन किया। यहां कर्नाटका में भी बंजारा लंबानी समाज के लाखों साथी रहते हैं, हजारों लोग तांडा बस्तियों में रहते हैं। इतने दशकों तक कांग्रेस की सरकारें रही, लेकिन इनकी मदद के लिए कांग्रेस ने ठोस कदम नहीं उठाए। उनका जीवन बदलने के लिए बड़े फैसले, स्थायी कदम डबल इंजन सरकार ने ही उठाए। हजारों परिवारों को उनके संपत्ति के हक्कू पत्र बीजेपी सरकार ने ही दिए। हजारों तांडा बस्तियों को, कुर्बा हट्टी को हमने राजस्व गांवों की पहचान दी है। ऐसे कदमों से बिजली, पानी, गैस, घर, ऐसी अनेक सुविधाओं का इन साथियों तक पहुंचना आसान हो पाएगा। साथियों, बीजेपी पूरी ईमानदारी से गरीब के लिए, बंजारा समुदाय के लिए, दलितों-पिछड़ों के लिए पूरी समर्पता, समर्पण भाव के साथ काम कर रही है। और मैं देख रहा हूं मेरी बंजारा समाज की माताएं बहनें हमें आशीर्वाद देने के लिए बहुत बड़ी तादाद में आज आई हैं। मैं आपको प्रणाम करता हूं। और भाइयों बहनों, हम तो इस समाज के हर वर्ग के लिए इतना काम कर रहे हैं, दिन रात काम कर रहे हैं, समर्पण भाव से कर रहे हैं, लेकिन ये कांग्रेस क्या कर रही है? कांग्रेस कभी नहीं चाहती कि आपका उत्थान हो, आपका विकास हो। इसलिए कांग्रेस एक ही काम कर रही है, modi को गालियां दो।
आए दिन modi को गालियां देना, बस यही काम। जो भी गरीबों, दलितों-पिछड़ों के लिए काम करता है, कांग्रेस उससे ऐसी ही नफरत करती है। यहां बेलगावी में ही बाबा साहब आंबेडकर ने बताया था कि कांग्रेस उन्हें कैसी कैसी गाली दे रही है। बेलगावी में कहा था बाबा साहब ने खुद ने, कांग्रेस ने बाबा साहेब को क्या नहीं कहा था, आप सुनकर के हैरान हो जाओगे। ये कांग्रेस तब से ऐसी है। क्या कहा था कांग्रेस ने बाबा साहब को? देशद्रोही कहा। कांग्रेस ने बाबा साहब को असुर कहा। कांग्रेस ने बाबा साहब को कठपुतली कहा। डिक्शनरी में जितनी गालियां थी सारी बाबा साहब पर उन्होंने बरसा दी। भाइयों, कांग्रेस तब भी वैसी थी, कांग्रेस आज भी वैसी है। साथियों, जगत गुरु बसवेश्वरा ने जाति और पंथ के नाम पर होने वाले भेदभाव का विरोध किया था। भक्त कनकदास ने सामाजिक सद्भाव का संदेश दिया और जाति के नाम पर आपस में ना लड़ने की सीख दी। महाकवि कुवेंपु ने कर्नाटका के नाड़ गीते की रचना की। इसमें उन्होंने कर्नाटका को सर्वजनांगदा सर्वजनांगदा शांतिया तोटा, यानी समाज के सभी वर्गों का सुंदर बगीचा बताया था। समाज के अलग-अलग वर्गों से आने वाली सभी महान हस्तियों ने समानता और एक दूसरे को सम्मान देने की ही सीख दी है। लेकिन साथियों, ये बहुत दुखद है कि इतने महान लोगों की धरती पर कांग्रेस के कुछ नेता दूसरों को गाली देने का ही काम करते रहते हैं। कर्नाटका की परंपरा में विश्वास रखने वाले लोग बसवेश्वरा, कनकदास, कुवेंपु और उनके जैसे महान लोगों के अनुयायी ऐसे लोगों को कभी माफ नहीं करेंगे।